फेशियल हेयर रिमूव नहीं करना चाहते, किसी परेशानी की वजह से आपको नहीं पसंद है फेशियल हेयर रिमूव करना, पर चाहते हो कि आपके जितने भी फेशियल हेयर है वो हाइड हो जाए, तो इससे बेस्ट है कि आप bleach ले सकते हो उसके लिए। तो यहाँ पे मैं Oxylife bleach यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी ब्रांड का bleach यूज़ कर सकते हो। तो आपको जैसे टू टीस्पून मैंने अगर लिया है, यहाँ पे जैसे मैं ले रही हूँ क्रीम, तो इसमें जो एक्टिवेटर जाएगा, इसमें सारे कुछ मिल जाते हैं आपको। तो जैसे ये एक्टिवेटर है, तो ये एक्टिवर मुझे दो चुटकी लेना है, ज़्यादा भी एक्टिवेटर यूज़ नहीं करना। अगर आपकी सेंसिटिव स्किन है तो आप सिर्फ वन चुटकी यूज़ कर सकते हो एक्टिवेटर। तो एक्टिवेटर को बहुत ध्यान से डालना चाहिए। अब इसे अच्छे तरीके से आप मिक्स कर लेंगे। अच्छे तरीके से जब ये मिक्स हो जाएगा तब आपको यहाँ पे प्री क्रीम और पोस्ट क्रीम दोनों मिल जाते हैं। तो प्री जेल को पहले आपको लेना है अपने हाथ पे और पूरे फेस पे अच्छे तरीके से मसाज कर देना है। इससे फ़ायदा ये होता है कि अगर आपकी सेंसिटिव स्किन भी है तो आपकी स्किन काफ़ी अच्छे तरीके से हाइड्रेट हो जाती है ये जेल यूज़ करने के बाद। जब आप bleach cream को अपने फेस पे अप्लाई करोगे तो वो अच्छे तरीके से आपके फेस पे लगेगा और आपके जितने भी हेयर होंगे, बेबी हेयर हैं, छोटे छोटे हेयर हैं फेस पे, फेशियल हेयर, वो सबको ये अच्छे तरीके से कवर कर लेगा। तो आपको पूरी तरीके से कवर कर देना है, पर हाँ, अपने हेयर जो अपने बाल हैं सर के उस पे और अपने जो आईब्रो हैं उससे दूर हटकर ही इसे लगाना है और अपने लैशेज से भी दूर करके ही लगाना है। जहाँ पे आपको चाहते हो कि जो आपके हेयर हैं वो गोल्डन हो जाएं, आपके facial फेस कलर के हो जाएं, वही कलर आपको छोड़ना है। अगर आपकी स्किन थोड़ी सी डार्क होती है तो आपको क्या करना है, सिर्फ टेन मिनट के लिए रखना है। और अगर आपकी फेस बहुत ज़्यादा ही वाइटन है तो आपको रखना है इसे फिफ्टीन मिनट के लिए। उसके बाद आपको अच्छे तरीके से वाइप ऑफ कर लेना है स्किन को। आप इसे वन मंथ पे ले सकते हो और आपके फेस पे ये इंस्टेंट ग्लो देता है। काफ़ी ज़्यादा ग्लोइंग स्किन के लिए भी facial से पहले ये किया जाता है bleach. तो आपको अगर फेस पे बहुत ज़्यादा ग्लो चाहिए तो आप bleach ज़रूर लिया करो, वन मंथ में वन टाइम आप ले सकते हो। और ये देखिए, ये फिर पोस्ट जेल है जिसे आपको अप्लाई करना है कि अगर किसी के रेडनेस हो जाते हैं स्किन पे या कोई भी कुछ भी प्रॉब्लम आती है स्किन पे तो वो उसे सेटल कर देता है और उसे ठीक कर देता है। सो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक कि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So till then bye bye.